शे एक्टूबर को पाकिस्तान के कराची हवाई अड़े के पास एक विस्फोट हुआ जिससे पुराइला का धुआ धुआ हो गया पाकिस्तान में चीनी दूतावास के मताबिक इस विस्फोट में दो चीनी लोगों की मौत की पुआ आई है जबकी एक चीनी शक्स घायल है घटना में कुल 11 लोग खायल हैं रोटिस की अनुसार जियो न्यूज ने एक प्रांती अधिकारी के बयान का हवाला देते हुए कहा कि विस्फोट की प्रकृती तुरंट स्पष्ट नहीं थी लोग तेस की रिपोर्ट के अनुसार पत्रकार को इमेल किये का एक बयान के अनुसार बलुचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने हमले की जिम्मेदारी ली है बियले ने दावा किया है कि इंजिनेरों सहेत चीनी नागरिकों को निशाना बना कर वाहन जनित विस्फोटत का इस्तमाल कर हमला किया गया था जो इनिशल इतला हुई है वो एक आयल टेंकर जो है उसके आग लगने से जो मुतदित गाड़ियां जो है वो उसकी जदमी आई है और उससे बहुत सारा को लेटरल डेमेज हुआ है उसको हम अभी मजीद असर्टन कर रहे हैं या कोई और ऐलिमेंट जो है तकरीब कारी का जो है वो इस वकत्त का बलस वक्त है रहे हैं उसको हम वेरिफाय कर रहे हैं कि वो इस हाथसे के जदमी वोके आए है घृतलब है कि बिले ने अगस्त के महिने में भी ऐसे हमले किये थे जिसमें 17 से अथिक लोग मारे गए थे बेले पाकिस्तान के दक्षन पश्रम में स्थत और अफगानिस्तान और एरान की सीमा से लगे बलुचिस्तान प्रांथ के लिए स्वतंद्रत आ चाहता है बेले ने विशेश डूप से ग्वादर बंदरगा में चीन की दिलचस्पी को लिशाना बनाने की कोशिश की है उनका आरूप है कि बीजिंग इसलामबाद प्रांथ का शोशुन करने में मदद कर रहा है इसी के तहद वियले ने कई चीनी नागरिकों को मार डाला है और कराची में बीजिंग के वाड़े जिदूतावास परने हमला किया उनका आरूप है